सम्मान पाने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है, बदलना पड़ता है, भूलना पड़ता है, पापी, बदला नहीं अपसान यहानी के ऐसे हजाद हुट्स वहाँ पर मौझे है, उपर से लोकल मिले शाहर हजाद है साल 2024 में सफर फिल्म के साथ वापसी करेंगे बड़े परदे पर सनी दोल फिल्म की शूटिंग से एक वीड़ो हुई, शोशल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल तो दोस्तों इस बात को हम नहीं भूल सकते हैं कि आखिर अपकार बॉलिवूड इंडेस्टी में सनी दोल के फैंस कितने जादा है क्योंकि जिस तरह से फैंस ने गदरटू फिल्म को पसंद किया था, वो वाकरी में काफी लाजबाब था वही याँ वैसे मैं जो जो फैंस सनी दोल की किसी बड़ी फिल्म का इंतिजार कर रहे है तो उनको बताने कि सूपरस्टार सनी दोल सफर टाइडल नाम की एक फैंस को नज़र आने वाले है जिया दोस्तों ये फिल्म में एक एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है जिसमें सनी दोल काफी लंबे वक्त के बाद एक दम बिलकुल कड़क और शांदार किरदार के साथ वड़े पर फाइनली बापसी करेंगे और इसी के साथ साथ मीडिया रेपोर्ट्स के मुताबिक सफर फिल्म में बॉलिवूर्ड के मेगा इस्टार सलमान खान भी एक छोटा सा कैमियो करते हुए नज़र आएंगे जो की तक्रीवन 5 से 8 मिनिट की बीच क्यास पास का रहने वाला है वहीं बात करें कि सनी दोल के डाई हाट फैंस को ये फिल्म में कब तक देखने को मल जागी तो साल 2024 ही वो साल रहने वाला है जिसमें ये शानदार फिल्म में रिलीज होगी वहीं दोस्तों आपको बता दें कि हाली में इस फिल्म की शूटिंग से भी सनी दोल की एक वीडियो सोचल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हुई थी जिसमें ऐसा देखने को मिल रहा था कि सनी दोल शराप की हालत में मंबई की सड़कों पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं जो कि पूरी तरह से एक फेक वीडियो है क्योंकि ये वीडियो सफर फिल्म का एक सीन का हिस्सा रहने वाली है फिलाल अब इस फिल्म को कब रिलीस किया जाएगा ये देखना वाकई में काफी एकसाइटेड रहने वाला है फिलाल सफर फिल्म की ओर से कई और अपडेट्स को जाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें बाकी मिलते हैं जल्दी आपसे एक और नई वीडियो के साथ